आज बनाते हैं केले के मालपुए जो बहुत ही आसान है और घर के सामान से ही बन जाता है तो एक कटोरी इसमें सूजी लेंगे और आदा कटोरी इसमें मैदा लेंगे और मैदा लेने के बाद में इसमें दो केले टुकड़े करके और इसको डाल देंगे दो केलो को और आदा क कब दूद लेंगे वो भी इसमें डाल देंगे और आदा कब इसमें पानी डाल देंगे और बिल्कुल बारिक पेश्ट तुसा बना लेंगे और इसको बाउल में डाल देंगे डालने के बाद में इसमें चार चमचनारियल का बुरादा डाल देंगे और बारिक करीव PCV लाई तो red color के डाल देंगे एक bowl में और एक bowl में बलब जमुझ यहीं चाशनी बना देंगे और फिर एक पहन लेंगे उसमें घी या तेल डाल देंगे और इसको चम्मत से फैला के इनको डाल देंगे बहुत ही आसान है ये बनाना और आप बहुत ही अच्छी मिठाई बनके तयार होती है और कुछ ज़्यादा महनत भी नहीं है और फिर ये जब पक जाते हैं तो ये अपने हाँ पी उपपर आ जाते हैं और उपपर आने के बाद में इनको पलट देंगे और पलटने के बाद में इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे और निकालने के बाद में थोड़ा अलका सी ठंडा करेंगे और जो चाशनी बनाई थी उसके अंदर डाल देंगे और डालने के बारे में इसको 10 से 15 मिनिट तक रहने देंगे और फिर ये बन के तयार हो जाती ही मिठाए और फिर इसको गुलाब के पत्तियां और पिस्ते से और जो नारेल का पुरादा उसमें डाल के और इसको सर्व करेंगे